Hello everyone, welcome you all once again at Lokesh sir unlimited study zone. तो वक्त है इस शॉर्ट ट्रिक का जिसे हम PROBABILITY यानी प्रायिकता की जादुई ट्रिक हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो आइए सीखते हैं प्रायिकता यानी PROBABILITY की जादुई ट्रिक। इसके पहले मैंने एक और लेक्चर आपको बनाया था PROBABILITY के लिए, बट यहाँ पर वो ट्रिक अलग थी जो मैंने पहले बताई थी, वो पासों के लिए, दो पासों के सम से रिलेटेड थी, बट ये ट्रिक थोड़ी सी अलग है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या करना है यहाँ पर आपके पास में। यहाँ पर एक्चुअली आपको निकालना क्या है, पहले मैं आपको बता दूँ कि आपको हेड या टेल आने की PROBABILITY निकालनी है। एक पासे हो, दो पासे हो, तीन पासे हो, चार पासे हो। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए सबसे पहले क्वाइन, ओके। यहाँ पर आप लिख लीजिए क्वाइन। क्वाइन के बाद यहाँ पर <clears throat> क्वाइन के बाद यहाँ पर आप लिखिए टोटल आउटकम। टोटल आउटकम कितने होते हैं भाई, एनएस होते हैं, ओके। टोटल आउटकम कितने हुआ करते हैं, एनएस होते हैं। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे बनेंगे favourable case, F A V O U R, F A V O U R A B L E, favourable cases. अब आपको ये, अ, PROBABILITY समझ में आएगी, इसको यदि हम जब करते हैं तो आपको क्लियर, अ, होगा इसको बनाने के बाद कि हो क्या रहा है एक्चुअली। तो देखिए आपके पास में अगर दो कॉइन होते हैं तो दो कॉइन में कितने होते हैं total outcome, two to the power two equals to होते हैं फोर, ओके। टू की पावर टू इक्वल टू हुआ करते हैं फोर। अब इसकी ट्रिक यहाँ पे ये है कि आप इलेवन रखिए और इलेवन की पावर टू, मतलब जो भी होना वो इलेवन से होना है। तो इलेवन की पावर टू कितना हुआ था, वन टू वन, ओके। इलेवन की पावर टू कितना होता है, वन टू वन, ठीक है। यहाँ थोड़ी सी जगह छोड़ दीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पे आपके पास थ्री कॉइन है, तो थ्री कॉइन में टोटल टू की पावर थ्री मतलब कि कितने आउटकम्स होते हैं, एट। अब देखिए यहाँ पर कर दीजिए इलेवन की पावर थ्री। अब मैं आपको इलेवन की पावर थ्री करने की एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ कैसे करते हैं, इलेवन की पावर्स कैसे करते हैं, थोड़ा सा उस पर भी ध्यान देख लीजिए। यदि आपके पास इलेवन है, इलेवन की पावर वन कितना होता है, इलेवन, ओके। अब देखिए इलेवन की पावर टू, तो आपको क्या करना है, ये इलेवन है, इलेवन के इधर कुछ नहीं है मतलब जीरो है, यानी वन प्लस जीरो कितना हो गया वन, वन प्लस वन कितना हो गया टू, और इधर भी कितना हुआ वन, तो इलेवन की पावर टू कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी वन। अब इलेवन की पावर थ्री देख लीजिए, तो इधर कुछ नहीं है तो वन ही आएगा, टू प्लस वन कितना आएगा थ्री आएगा, टू प्लस वन कितना आएगा थ्री आएगा, यहाँ भी कितना आएगा वन, तो इलेवन की पावर थ्री होती है one three three one, okay. Eleven की पावर फोर देख लीजिए, इलेवन की पावर फोर जो आएगी वो कितनी आएगी, इधर कुछ नहीं है तो वन, वन प्लस थ्री हो गया फोर, थ्री प्लस थ्री कितना हो गया सिक्स, थ्री प्लस वन कितना हो गया फोर, और ये कितना वन, तो one four six four one, one four six four one. और फिर इलेवन की पावर फाइव की बात करूँ तो यहाँ पे फाइव, यहाँ पे कितना हो जाएगा फाइव, <clears throat> ओके। यहाँ पे सिक्स प्लस फोर टेन हो रहा है, तो अब यहाँ तक छोड़ दीजिए, बस इतने तक ही। वैसे भी हम लोग को चार कॉइन तक आने वाला है, तो यहाँ पे हम चार कॉइन तक का सीन बना रहे हैं, ओके। तो इलेवन की पावर थ्री कितना आया था वन थ्री थ्री वन, ओके। और चौथा जो है N equal to four, okay. तो टू की पावर फोर, टोटल आउटकम कितने आएँगे सिक्सटीन, और इलेवन की power four that is equals to one four Four three plus three six, four कितना हो जाएगा और ये हो जाएगा वन। ओके, अब देखिए, अब यहाँ से आपको क्या सीखना है, यहाँ से आपको क्या पकड़ना है, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर मैं नंबर ऑफ हेड्स की बात करूँ, नंबर ऑफ हेड्स, ओके, तो आप देखिए इधर से इधर चलिए, नंबर ऑफ हेड्स की यदि मैं बात करता हूँ तो इधर से इधर चलेंगे, लेफ्ट टू राइट, ओके, कोई एक चल लो, कोई उससे फर्क नहीं, हाँ लेफ्ट टू राइट पकड़ लो। तो नंबर ऑफ हेड्स यानी कि वन के नीचे जीरो हेड्स के वन केस, मतलब all total all tails, zero head के कितने cases one, okay, two one heads के कितने cases two cases, okay, one head के टू केसेस हो गए, और थ्री हेड्स के कितने केस होंगे अपने पास में, सॉरी वन हेड्स के two cases and two heads के कितने केसेस होंगे टू। तो वन के नीचे जीरो लिखो, इधर वन लिखो और इधर क्या लिखो, टू लिखो। क्लियर है ना? तो दोनों हेड आने के कितने केस हो गए हैं, वन केसेस हो चुके हैं। ओके, यदि आप यही टेल पे चलते हो तो नंबर ऑफ टेल्स, तो वन टेल के कितने केसेस होंगे, उल्टा चलना पड़ेगा यहाँ पे टू, ओके, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जीरो वन टू हो गया ना, हाँ ठीक है। ये देखिए आप इधर से चलेंगे तो ये हेड चलेगा और इधर से चलेंगे तो ये क्या चलेगा, नंबर ऑफ टेल्स चलेगा। यस, नंबर ऑफ टेल्स चलेगा, ठीक है ना। थोड़ी सी प्रैक्टिस लगेगी, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। देखिए अब यहां पर है, यहां पर अगर आप लेफ्ट से चलोगे, ओके, लेफ्ट से चलोगे तो नंबर कितना दे दो, zero one two three, zero one two three, okay. ये क्या है, zero one two three, zero one two three number of heads हैं ये, नंबर ऑफ हेड्स। और अगर आप इधर से चलेंगे, ओके, अगर आप इधर से चलेंगे तो ये क्या हो जाएगा, देखिए जीरो वन टू थ्री जो है आपके क्या है, नंबर ऑफ हेड्स हैं। और यदि आप इधर से चलेंगे तो ये क्या चलेगा, नंबर ऑफ टेल्स, ठीक है ना, नंबर ऑफ टेल्स चलेगा। इसके मैं कुछ एग्जाम्पल करके आपको समझा देता हूँ तो आपको क्लियर हो जाएगा, तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए आइए देखते हैं कुछ सेपरेट, पहले एक चीज़ देख लो, जीरो वन टू थ्री ये नंबर ऑफ हेड्स बन चुके हैं। यदि मैं यहाँ पे फिर से, तो नंबर ऑफ हेड्स ये देखिए, इसके नीचे जीरो, इसके नीचे वन, इसके नीचे टू, इसके नीचे थ्री और इसके नीचे फोर, ठीक है। अब मैं आपको PROBABILITY निकालना सिखाता हूँ जिससे कि आपको बिल्कुल इस पे कमांड आ जाएगी कि भाई हम लोग ये क्या कर रहे हैं, तब आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। चलिए, जैसे मान लीजिए आपको निकालनी है PROBABILITY ऑफ थ्री हेड्स, तीन पासे आपने फेंके हैं, ओके, और आपको निकालनी है PROBABILITY ऑफ थ्री हेड्स, तीन हेड्स आने की आपको PROBABILITY निकालनी है, ओके। तीन पासे हैं तो मैंने बताया था ना, तीन पासे अगर फेंके हैं तो क्या रूल चलेगा, 11 की पावर थ्री, जितने पासे हैं 11 की पावर थ्री, तो one three three one, one three three one. तो यहाँ पे हेड लिख दो, इसके नीचे लिख दो जीरो, इसके नीचे लिख दो वन, इसके नीचे लिख दो टू और इसके नीचे लिख दो थ्री। क्या कह रहा है, PROBABILITY थ्री हेड्स, तो थ्री हेड्स के करस्पॉन्डिंग, तीन हेड के करस्पॉन्डिंग केस कितना है, वन है, ओके। तो answer PROBABILITY three head कितनी आ जाएगी? वन बाई थ्री। ओके, कितनी आ जाएगी? One by three. ओके, अब यदि टेल्स की मैं बात करूँ तो टेल्स में उल्टा चल दिया करो, यहाँ ज़ीरो, यहाँ वन, यहाँ टू, यहाँ थ्री। अभी बताया था ना मैंने, टेल्स में इधर से ज़ीरो चला जाता है। देखो यहाँ पे भी लिखा भी था ना, टेल्स का नहीं लिखा क्या? हाँ, टेल्स का यहाँ लिखना था मेरे को ज़ीरो वन टू थ्री, जो नीचे मैं बोल रहा था ना इधर पे, तो टेल्स के लिए ज़ीरो वन टू थ्री। खैर अलग से बता देता हूँ। तो यदि अब यहाँ पर क्वेश्चन आ जाए probability of three tails, three tails, तो टेल्स के लिए इधर चलोगे, देखो हेड के लिए लेफ्ट टू राइट चलोगे और टेल्स के लिए राइट टू लेफ्ट, उल्टा होता बस हो गया। तो टेल्स कितने मांग रहे हैं आपसे? टेल्स आपसे मांग रहे हैं थ्री, तो थ्री टेल्स के कितने केसेस हैं? केवल वन केसेस हैं। तो आंसर है ना यहाँ पर कितना आ जाएगा? वन बाई थ्री। तो एक तीन हेड आने की PROBABILITY भी कितनी है? वन बाई थ्री क्यों आएगा भाई? एट आएगा ना, टोटल आउटकम तो एट होते हैं। ओके, तो total outcome one by eight होते हैं, तो इसलिए PROBABILITY भी यहाँ पे वन बाई एट जनरेट हो गई थ्री हेड्स की, और थ्री टेल्स की PROBABILITY कितनी हो जाएगी? वन बाई एट। ठीक हो गया, यस। तो और कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं जिससे कि थोड़ा ग्रिप आ जाए इन क्वेश्चंस में, है ना। थ्री हेड देख लिया, थ्री टेल्स आपने देख लिया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन मैं बना रहा हूं, यहाँ पे क्वेश्चन दे रहा हूं कि three coins are tossed. Okay, three coin tossed हैं, तो N S number one, two to the power three मतलब टोटल स्पेस कितना बनेगा? एट आउटकम्स बनेंगे। और आपको मैंने बताया था थ्री कॉइन टॉस करो तो सबसे पहले इलेवन की पावर थ्री कर लो। इलेवन की पावर थ्री आपको मैंने कितना बताया? One three three one. Okay, अगर हेड चल रहा है तो क्या चलेगा यहाँ? ज़ीरो वन टू थ्री। और अगर टेल चल रहा है तो उल्टा चल दो, कितना होता है यहाँ से, है ना। टेल चल रहा है तो कितना कर दो यहाँ पे, थ्री टू वन ज़ीरो। बस ये इतना आपको करना आना चाहिए, आपको बन जाएगा। अब देखिए क्या निकालना है, PROBABILITY. आपको PROBABILITY निकालनी है at least two tail, at least two tails. Okay, at least two tail मतलब कम से कम दो टेल, तो कम से कम दो टेल मतलब दो टेल आ सकते हैं और तीन टेल्स भी आ सकते हैं। Okay, two tails plus probability of three tails. Okay, तो दो टेल, ये देखो टेल वाला ये चल रहा है, तो दो टेल के कॉरस्पॉन्डिंग केस कितने हैं? थ्री। ओके, तो थ्री थ्री चॉइस डेवलप होंगी, तो दो टेल के कॉरस्पॉन्डिंग PROBABILITY लिख लो कितना, थ्री बाई एट। और थ्री टेल कहाँ बैठा है? ये बैठा है थ्री टेल्स। थ्री टेल के कॉरस्पॉन्डिंग PROBABILITY कितनी जनरेट होगी? वन बाई एट। तो three by eight upon one by eight that is equal to four by eight, तो PROBABILITY कितनी बन जाएगी? वन बाई टू। है ना कमाल की ट्रिक। तो PROBABILITY यहाँ पर जनरेट हो गई हमारी कितनी? वन बाई टू। चलिए इसी क्वेश्चन में निकालते हैं probability at least two heads. Okay, इसी क्वेश्चन में निकालते हैं, जगह यहाँ बना लेते हैं, probability at least two heads. Okay, probability at least two heads, तो भाई कम से कम दो हेड, कम से कम दो हेड मतलब कि दो हेड भी आ सकते हैं और तीन हेड भी आ सकते हैं। तो probability two heads plus probability three heads. तो दो हेड के केस देखिए यहाँ पे दो हेड के तीन केसेस हैं। Okay okay, probability at least three heads, two heads बोली ना मैंने, हाँ, तो एटलीस्ट टू हेड्स में यहाँ पर दो केसेस हैं, टू टू हेड्स के लिए कितने केसेस हैं, three cases, sorry. So three by eight plus probability three head, three head के कितने केसेस हैं, वन केसेस है, तो वन बाई एट, अगेन आ गया कितना, four by eight, that is equal to one by two. बिल्कुल सही। तो जैसे एटलीस्ट टू हेड के लिए, एटलीस्ट टू टेल्स के लिए आ रहा था, वैसे ही एटलीस्ट टू हेड्स के लिए भी PROBABILITY कितनी आ गई है, वन बाई टू। चलिए कुछ और क्वेश्चन करते हैं कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए। जैसे मान लीजिए <clears throat> आपके पास में मान लें, मान लीजिए कि थ्री COINS आपने टॉस किए हैं, okay, three COINS are tossed. तो फिर से मैं बता देता हूं कि यहाँ पे N S that is equal to two to the power three, total case कितने बन गए हैं, एट। और ट्रिक के लिए क्या लिख लीजिए, इलेवन की power three that is equal to one three three one, है ना। आपको इलेवन की पावर थ्री बस याद रखना है, बाकी उसका कोई यूज नहीं है। तो इलेवन की power three that is equal to one three three one, okay. अब हेड के लिए केसेस यदि लिखोगे तो जीरो वन टू थ्री, और टेल्स के लिए लिखोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, थ्री टू वन जीरो, बस इतना याद रखना है, ओके। अब देखिए आपको क्या कहा गया है, PROBABILITY आपको निकालनी है at least two head, at, at most probability at most two heads, अधिक से अधिक टू हेड्स, तो आपके पास कितनी PROBABILITY जनरेट होगी, देखिए एट मोस्ट टू हेड्स, अधिक से अधिक टू हेड्स, तो probability at least zero heads, at least नहीं आएगा sorry, probability of zero heads plus probability of one head plus probability of two head, okay. चलिए कॉरस्पॉन्डिंग केसेस देखते हैं। जीरो हेड, तो जीरो हेड के कॉरस्पॉन्डिंग कितना है, वन, तो PROBABILITY कितनी जनरेट होगी, one by eight plus one head, ये होते हैं नंबर ऑफ हेड्स होते हैं, ओके, नंबर ऑफ हेड्स, और ये होते हैं नंबर ऑफ टेल्स, ऐसा लिख लिया करो तो कंफ्यूज नहीं होगे, ओके। ये देखिए तो वन हेड के कॉरस्पॉन्डिंग कितने केसेस होंगे, थ्री बाई एट, ओके, और, <clears throat> और यहां पर देखिए प्लस टू हेड के कॉरस्पॉन्डिंग कितने केसेस है, three by eight, okay. So देखिए यहाँ पे कितना आंसर आ जाएगा, three plus three six plus one कितना, सेवन, तो आंसर कितना बन जाएगा, सेवन बाई एट। कितना आंसर आ जाएगा, सेवन बाई एट जो है आपकी PROBABILITY आ जाएगी। तो इस तरीके से ये SHORT TRICK लगाना बहुत ही आसान है। डन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन फिर से है, three COINS are tossed, okay. So तीन COINS हैं यहाँ पे, सो टोटल आउटकम कितने बनेंगे, outcome equal to two to power three equal to कितना हो जाएगा अपने पास में, एट, और इलेवन की पावर थ्री से SHORT TRICK चलेगी, क्या होता है, one three three one, okay. यहाँ क्या चलता है, नंबर ऑफ हेड और नीचे number of tail. Number of head start होते हैं जीरो वन टू थ्री और नंबर ऑफ टेल्स स्टार्ट होते हैं उल्टा थ्री टू वन जीरो। चलो क्वेश्चन, इसके क्वेश्चन क्या कह रहा है, PROBABILITY निकालनी exactly two head, exactly two head, तो PROBABILITY एग्जैक्टली टू हेड्स, तो भाई दो हेड कहाँ बनेंगे, ये देखो दो हेड, और दो हेड के करस्पॉन्डिंग कितने केस हैं, थ्री, तो आंसर कितना आ गया, three by eight, okay. So ये भी हो गया आंसर थ्री बाई एट।
चलिए अगला केस लेते हैं फोर COINS के लिए। तो क्वेश्चन बनाइए, okay, four coin toss tossed, तो कितने टॉस किए गए हैं? फोर COINS आर टॉस्ड। तो चार अगर कॉइन टॉस किए गए हैं तो टोटल आउटकम एन एस कितने बनेंगे? N S equal to two to power six, two to power four, that is equal to sixteen. तो अब जो आपकी PROBABILITY नापी जाएगी वो किसमें नापी जाएगी? सिक्सटीन में नापी जाएगी। और यहाँ क्या चलेगा ट्रिक के लिए? इलेवन की पावर फोर। तो इलेवन की पावर फोर मैंने बताया कितना होता है, वन होता है, ओके। फिर आता है कितना फोर, फिर आता है कितना सिक्स, और फिर आता है फोर, और फिर आता है कितना वन, ओके। यहाँ पर नंबर ऑफ हेड्स बना दीजिए ट्रिक के लिए। यहाँ क्या चलता है? Zero one two three four, okay, four हो गया पूरे। और यहाँ पर नंबर ऑफ टेल्स कितना चलता है? पीछे से चलता है जीरो वन टू थ्री और फोर। चलिए बहुत ही सिंपल है, अब आप कर सकते हैं देखिए। और एक चीज़ मैं आपको और बताऊं, अगर आप इधर का उधर लिख दें तो भी कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, क्योंकि इधर से देखो या उधर से देखो सिमेट्रिक आ रहा है, ओके। मतलब पहले हेड लिख दो पहले टेल लिख दो, ऐसा कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। बस आपको लिखना है कि एक तरफ हेड ऊपर और एक तरफ आपको टेल लिखना है, बस उसको पहचानना है। तो देखिए क्या क्वेश्चन कहा गया, टोटल हो गया आउटकम सिक्सटीन यहाँ पे। आप क्वेश्चन कह रहा है at least two head, probability निकालनी है एटलीस्ट टू हेड, कम से कम दो हेड आने की PROBABILITY। तो देखिए दो हेड कम से कम किसमें आ रहे हैं, इसमें आ रहे हैं, इसमें आ रहे हैं, इसमें आ रहे हैं। तो probability at least two head that is equal to probability number of head equal to two हो जाएगा, plus number of heads equal to three हो जाएगा, plus probability number of heads equal to four भी ऐड हो जाएगा। तो टू हेड आने के कितने केस हैं भाई साहब, सिक्स बाई सिक्सटीन, हाँ ठीक है बिल्कुल सही है। और थ्री हेड आने के कितने केस हैं, फोर बाई सिक्सटीन, और फिर कितने हैं वन बाई सिक्सटीन। तो छः, छः और चार दस और ग्यारह, तो आंसर कितना हो गया इलेवन बाई सिक्सटीन। तो टू हेड आने के कितने केस हो सके, इलेवन बाई सिक्सटीन। अगली PROBABILITY निकालते हैं exactly two heads, exactly probability exactly two heads, exactly two heads. तो भाई साहब P only X equal to two, तो एग्जैक्टली टू हेड आने के कितने केसेस है, छः, तो आंसर कितना होगा सिक्स बाई सिक्सटीन, काट दो दो से तीन बार आठ बार, तो आंसर कितना हो गया थ्री बाई एट। तो इसकी PROBABILITY कितनी हो गई है थ्री बाई एट, ठीक है। तो चलिए एक और क्वेश्चन कर लें इसी के बाद में, और अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसी में मान लीजिए कि आप चार COINS उछाल रहे हैं, तो total sample space N S equal to कितना हो गया सिक्सटीन, और यहाँ पर क्या रूल चलेगा, इलेवन की पावर फोर का रूल चलेगा ट्रिक के लिए। तो वन और वन प्लस थ्री होता है फोर, फिर सिक्स, फिर फोर, फिर वन। ओके, क्या PROBABILITY निकालनी है, PROBABILITY निकालनी है exactly two tails, exactly two tails. Okay, तो हेड लिखो टेल लिखो कोई फर्क पड़ता नहीं है। तो नंबर ऑफ टेल यदि यहाँ मैं चला दूँ, ओके, तो zero one two three four ऐसा भी चल जाएगा, zero one two three four. <clears throat> Exactly two tails आपको बताना है, ये टू टेल्स। चलिए तो एग्जैक्टली टू टेल्स आपको बताना है। तो देखिए एग्जैक्टली टू टेल्स में कितने होंगे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा सा यहाँ पे एक चीज़ याद रखिए, मैं ऊपर हमेशा नंबर ऑफ हेड लेता रहा हूँ ना, तो हेड का यूज़ कर लो भाई, कंफ्यूजन मत पालो। तो नंबर ऑफ हेड में zero one two three फोर ये है। और नंबर ऑफ़ टेल्स उल्टा चलता रहा है, four three two one zero. Okay तो आपसे क्या कहा जा रहा है? एग्जैक्टली टू टेल्स तो एग्जैक्टली टू टेल्स होने की PROBABILITY आपको यहाँ पर निकालनी है। तो probability x equal to two. तो देखिए टू के करस्पॉन्डिंग टेल्स में टू के करस्पॉन्डिंग कितने आउटकम्स है? सिक्स है। तो सिक्स अपॉन कितना हो जाएगा अपने पास sixteen, that is equal to काट दीजिए इसको थ्री से, इसको एट से, तो आंसर आ गया थ्री अपॉन एट। तो PROBABILITY कितनी हो गई? Three by eight. डन। चलिए देखिए अभी जैसे मैंने यहाँ पे अभी ऊपर मैंने लिख लिया था, यहाँ पे टेल्स के कॉम्बिनेशन बना लिए थे। तो अगर one four six four one में अगर आप टेल्स के कॉम्बिनेशन बना लेते हैं, टेल्स के कॉम्बिनेशन कहाँ चलते हैं? हेड में मैंने बताया था zero one two three four और टेल्स में मैंने बनाया था zero four three two one zero. अगर आप zero one two three four ही लिख देते हैं और अगर आप टेल्स को सॉल्व करते हैं तो भी गलत आंसर नहीं आएगा। देख लीजिए एग्जैक्टली टू टेल्स में तब भी आंसर कितना आएगा, तब भी आपके पास आंसर आएगा सिक्स बाई सिक्सटीन। ओके, तो probability x equal to two tails में आपके पास कितना आएगा, सिक्स बाई सिक्सटीन। तो मतलब करना क्या है आपको, केवल आपको zero one two three four का सहारा लेना है बस। ओके, और दो बनाना तो दो बनाइए, एक बनाना तो एक बनाइए, मर्जी आपकी है। मेरी आदत पड़ गई है zero one two three four और फिर four three two one zero, तो इस तरीके से अच्छा लगता है मुझे, तो ये मेरी आदत है। आपको जो आदत बनाना हो सेट कर लीजिए। बहरहाल ये थी शॉर्ट ट्रिक PROBABILITY की, बहुत बढ़िया। इसमें से आपके जितने आउटकम्स होते हैं टोटल के आउटकम्स यहाँ पे निकल करके आ गए हैं। ओके, तो अभी हमारी इस छोटी सी क्लास के लिए शॉर्ट ट्रिक में PROBABILITY की शॉर्ट ट्रिक प्रायिकता में इतना ही। कैसा लगा आपको लेक्चर जरूर रिप्लाई कीजिए कमेंट बॉक्स में। आपका समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।